ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। जनता कर्फ्यू के बाद बरोज़ मंगल रात आठ बजे प्रधानमंत्री यानी वज़ीर आज़म आवाम से खिताब फरमाने वाले थे, तभी शक हो रहा था कि कुछ और बड़ा फैसला लिया जाने वाला है, क्योंकि आज तक का तजुर्बा यही है कि अगर रात आठ बजे मोदी कुछ बोलते हैं तो बारह बजे कुछ बंद करने का फैसला भी सुनाते हैं। लिहाजा कोरोना वायरस के चलते एहतियाती कदम के तहत इक्कीस दिन का कर्फ्यू का ऐलान किया गया, पर इस कर्फ्यू को लेकर मुख्तलिफ राय पेश की जा रही है। वैसे तो तकरीबन अवाम को इस फैसले पर एतराज़ नहीं है, लेकिन जल्दबाजी में लिया हुआ कदम है, ऐसा अवाम का कहना है, जो देश को नुकसानदेह साबित हो सकता है। प्रधानमंत्री ने इससे पहले भी जनता कर्फ्यू का ऐलान किया, जिस पर सौ फीसद अमल किया गया। फिर शाम में प्रधानमंत्री के ही हिदायत पर अमल करते हुए तालियां और थालियां भी पीटी गई। कुछ लोगों ने तो तालियां पीटने के आवाज़ से कोरोना भागने की खबर कही। अब किस तरह का हौसला उन जवानों में, पुलिस वालों में, डॉक्टरों में, नर्सों में थालियां ढोल पीट कर इनकी कैसे हौसला अफजाई फरमाई गई, इसके तफसीलात तो या खुद मोदी दे सकते हैं या फिर कोई भक्त दे सकता है। यहाँ पर भी थालियां और ढोल नगारों के साथ जुलूस निकाले गए। सोशल मीडिया में जमकर मजम्मत की गई और इससे देश दुनिया भर में बदनामी होने की बात कही गई। ताज्जुब तो इस बात पर भी हुआ कि बड़े बड़े सेलिब्रिटीज भी जाहिलाना हरकत करते नजर आए। खैर, अब जो ऐलान पीएम मोदी की जानिब से किया गया यह बहुत ही देश को हिलाने वाला कहा जा सकता है। विपक्ष ने तो यह भी कहा कि यकीनन कोरोना आलमी वबा है, यानी महामारी है। अब तक बीस हजार से भी ज़ायद लोग जान बहक हुए हैं, लाखों कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं। सबसे पहले और सबसे ज़्यादा मुतासिर होने वाला चाइना किस कदर इस खतरनाक बीमारी से उठ खड़ा हुआ है, यह भी मिसाल देखी जा सकती है। लिहाजा थाली और तालियां पीटने से मसाइल हल नहीं होते, ना ही सिर्फ बंद का ऐलान करने से हम इस महामारी पर फतह हासिल कर सकते हैं। खुद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि पूरे मुल्क का लॉकडाउन देश को बर्बाद कर सकता है, लिहाजा अमेरिका में मुकम्मल लॉकडाउन नहीं किया जाएगा। इतना ज़रूर है कि जब तरक्की याफ्ता मुल्क लॉकडाउन करने से गुरेज कर रहे हैं तो भारत का मुकम्मल लॉकडाउन क्या सही फैसला समझा जाए या जल्दबाजी में लिया गया फैसला। भारत में जब से कर्फ्यू का मामला जारी हुआ है, कई सारी परेशानियां, दिक्कतों का मुकाबला गरीब आवाम को करना पड़ रहा है। लॉकडाउन का फैसला अगर सही भी समझा जाए तो उन गरीबों का क्या जिनके चूल्हे हर रोज़ की कमाई पर जलते हैं। भारत गरीबों का देश है, हम अपनी तसल्ली के लिए विश्वगुरु या दिगर अलकाब से खुद को तो नवाज ले, पर सच्चाई को कबूल करना ही पड़ेगा। सबसे अहम बात तो यह है कि क्या यह लॉकडाउन सिर्फ गरीबों के लिए है? इसलिए क्योंकि मध्य प्रदेश में कांग्रेस हुकूमत को गिराकर भाजपा हुकूमत बनाने वालों को शायद कोरोना का वायरस छू नहीं सकता। शायद राम मंदिर की तामीर के लिए, रामलला की मूर्ति रखने के लिए भी भीड़ के साथ पूजा पाठ करने वालों को शायद कोरोना का खतरा नहीं हो सकता। कहने का मतलब यही है कि देश में इतनी गरीबी है कि महज भूख से मरने वालों की तादाद इस देश में हर रोज सैकड़ों की है। कोरोना तो अभी आया है, पर गरीबी का वायरस हमारे देश में अरसे से पनप रहा है। भारत में हजारों करोड़ की मूर्तियां तो बनाई जाती है, पर अस्पताल नहीं बनाए जाते। जो शख्स पूरी उम्र गरीबी से जूझ रहा हो, दो वक्त के खाने का जुगाड़ ही इसके इसका मशगला हो, कहाँ से वो सैनिटाइजर और मास्क खरीदेगा? अब तक हमारे अस्पतालों में कोरोना की मुफ्त जांच का एहतमाम नहीं किया गया। पाँच हजार रुपये सिर्फ जांच के लिए जा रहे हो। GARIB MAZDUR इतना महंगा टेस्ट कहाँ से करवाएगा? करोड़ों लोग सिर्फ मास्क नहीं खरीद सकते, वहां 21 दिन तक कैसे गुजारा होगा? इसका जरा भी एहसास और ख्याल शायद हमारे प्रधानमंत्री को नहीं आया। जरूरी है कि अवाम अपने आप को कर्फ्यू लगा ले। बीमारी यकीनन खतरनाक है। जब पीएम मोदी ने 8 बजे देश के नाम पैगाम दिया और कहा कि 21 दिन तक लॉकडाउन किया जाएगा, सिर्फ 3 घंटे के अरसे में ही आप देख सकते हैं कि दुकानों में भीड़ कितनी हुई। क्या इससे खतरा नहीं हो सकता? क्या होता अगर लॉकडाउन का ऐलान सुबह या 2 दिन पहले करने से लोगों को संभलने का भी वक्त मिल जाता, अपनी जरूरी चीजों को खरीदने का अच्छा खासा वक्त भी मिलता, ताकि भीड़ की वजह से किसी को बीमारी फैलाने का खतरा भी ना होता, जिसके एहतियात की बात आज हम कर रहे हैं। किराना राशन की बात तो इंतजामिया की जानिब से की जा रही है, पर पुलिस की जानिब से सख्ती से बर्ताव भी किया जा रहा है। खब-, खबरें तो इस तरह भी आ रही है कि कई जगहों पर लाठी चार्ज जैसे हालात भी बने हुए हैं। सवाल यही उठता है कि जब आवाम को बिल्कुल अलग थलग रहने की हिदायत देने वाले सियासतदान अपने मुफाद के लिए, अपनी सियासत चमकाने के लिए ये इकट्ठा होते हैं, रिक्शा, साइकिल, ऑटो रिक्शा, सब्जी बेचने वाले, ठेला लगाने वाले मजदूर, कुली अब कहाँ जाए? कुछ समाजी खिदमात अंजाम देने वाली तंजीमें गरीबों की तो मदद करने की कोशिश कर रहे हैं, पर क्या इतना काफ़ी है? फिर हुकूमत क्या कर रही है? इतना बड़ा फैसला बिना किसी तैयारी के क्यों लिया गया? जब 2 महीनों से कोरोना का कहर की बात हो रही थी तो हम पहले से गाफिल क्यों थे? खैर, अब फैसला लिया ही गया है। 21 दिन का लॉकडाउन गरीबों के लिए कयामत से कम नहीं है। ऐसा ना हो कि कोरोना से कम और भूखमरी से ज्यादा मौतें ना हो, और इसका ख्याल रखना हुकूमत का काम और उन्हीं की जिम्मेदारी है। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।